अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। Welcome है आप सबको हमारे चैनल में। सऊदी के शहर रियाज में वायरस टेस्ट का तीसरा सेंटर भी कायम, सोलह परवाज़ें बारह ममालिक के लिए बहाल, इनमें पाकिस्तान और इंडिया का नाम भी शामिल। सऊदी अरब से इंडिया के लिए नया फ़्लाइट शेड्यूल जारी और सऊदी ने मनी एक्सचेंज के मराकज़ पर नई पाबंदियाँ आयद। इन खबरों की तफसील के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा और हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो शुरू करते हैं ख़बरों को। रियाज के जनूबी इलाका में सऊदी वज़ारत सेहत ने वायरस टेस्ट का तीसरा सेंटर कायम किया है और ये भी ताकीद प्रोग्राम के तहत है। न्यूज़ के मुताबिक बताया गया है कि इन अफराद का टेस्ट लिया जाता है जो वबा के शोबा में मुब्तला हैं और अपना इत्मीनान हासिल करना चाहते हैं। ताकीद प्रोग्राम के ज़रिए नए वायरस के फैलाव की शरह जानने के लिए कोरोना टेस्ट का तीसरा फेज़ जारी है। सऊदी अरब से इंडिया का नया फ़्लाइट शेड्यूल जारी हुआ है जो कि चौदह सितंबर से लेकर उनतीस सितंबर तक का है। ये परवाज़ें फ़ेज़ सिक्स के तहत वंदे भारत मिशन के ज़रिए सऊदी अरेबिया से इन इंडियन अफराद को अपने वतन पहुंचाएंगी जो सऊदी से जाना चाहते हैं। वो तारकीन जो इन परवाज़ों पर सफ़र करना चाहते हैं वो इनकी टिकट की बुकिंग रियाज में एयर इंडिया के दफ्तर या जद्दा में मौजूद एयर इंडिया के ऑफिस से आसानी से ख़रीद सकते हैं। बारह मुल्कों के लिए सोलह परवाज़ें यकम अक्टूबर को शुरू की जा रही हैं और ये परवाज़ें पहले फ़ेज़ में बारह कंट्रीज़ के लिए बहाल होंगी। इन परवाज़ों के ज़रिए मुख्तलिफ मुल्कों के शहरी आ सकते हैं। ये सोलह परवाज़ें जिन बारह ममालिक के लिए चलाई जाएंगी, इनमें अच्छी खबर और ख़ुशी की बात यह है कि इनमें पाकिस्तान और इंडिया भी शामिल है। पाकिस्तान के लिए दो परवाज़ें इस्लामाबाद और लाहौर से ऑपरेट होंगी। इसी तरह इंडिया के लिए तीन परवाज़ें शामिल हैं। इंडिया के शहर दिल्ली, कोची और मुंबई से होंगी। और मज़ीद ये कि इसके बाद ओमान और मकामात के लिए भी अपनी फ़्लाइट्स को बहाल करेगा और जो भी लोग ओमान की एयरलाइन के ज़रिए सफ़र करेंगे इनके लिए ओमान एयरलाइन की जानिब से जो भी वायरस से मुतल्लिक हिफाज़ती इक़दामात बनाए गए हैं इनको सफ़र के दौरान इन पर अमल करना लाजिम होगा। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना ने मनी एक्सचेंज के कारोबार करने वाले अदारों के लिए नए क़वायद और असूल की मंजूरी पेश की है और इन पर कई पाबंदियाँ भी लगाई गई हैं। मनी एक्सचेंज करंट अकाउंट या अपने खातेदारों के अकाउंट की जानिब से कोई अकाउंट नहीं ओपन कर सकते। इनको इस तरह का कोई अकाउंट खोलने की परमिशन नहीं है। वो ऐसा कोई काम नहीं कर सकते जो इनके लाइसेंस में मौजूद ना हो। मज़ीद ये कि मनी एक्सचेंज पर एक पाबंदी ये भी आयद की गई है कि सऊदी अरब के अंदर या बाहर वो किसी भी हालत में कोई गारंटी लेटर नहीं जारी कर सकते हैं और ना ही इनको कर्ज़ा देने, कर्ज़ा स्कीमों या कर्ज़ा सरगर्मियों में शामिल होने की इजाज़त नहीं होगी। ये थी आज की कुछ लेटेस्ट खबरें जो आप सबके साथ शेयर की गई हैं। उम्मीद करती हूँ पसंद आई होंगी। मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।